इस्टेगल में बहुत सारी चीज़े सेक्रिफाइस करनी पड़ती है क्योंकि खुजली आपको हुई है आप ही को मिटानी पड़ेगी आप जो आप है वो आपने बनना चाहा था और अगर डिसपॉइंटमेंट आ रहे हैं तो आप तो कंप्लेन भी नहीं कर सकते क्योंकि आप ही ने चाहा था ये बनना तो बस यही था कि 10-12 साल तक मैंने सोचा था 10-12 साल जब स्ट्रगल हो गए तो मेरे बहुत जादा वो भी हुआ क्या छोड़के चले जाते हैं कुछ काम मिलनी रहा क्या हो रहा है कुछ पता नहीं डूनो मिल पाएगा यह नहीं मिल पाएगा फिर यह होता था कि नहीं मेरी मदर जो है न एक लेटर लिखती थी मुझे हमेशा तब मोबाल उबाई नहीं आयते पेजर पेजर आयते तो पेजर यहां पे लगा के चलते थे हम लोग जब उनको मालूम हो जाता था कि बंदा जो है न थोड़ा सा फ्रस्टिशन में है डिप्रेशन में है क्योंकि काम नहीं मिल रहा तो मेरी माम मुझे एक लेटर लिखती थी तो उस पर लिखती थी कि लिखने के बाद एक लास्ट में लिखती थी कि बारा साल में कच्रे के दिन भी बदलते हैं तो तो इनसान तो तेरा दिन भी बदलेगा तो उन सब चीजों को देखके कोई एक शेर, कोई एक कोटेशन, कोई इस तरह की जो मोटिवेशन, मोटिवेट करती हैं, जो लाइन्स आपको, उनका रहना, उन पर बिलीव करना बहुत जरूरी होता है क्योंकि वही चीज़ आपको मोटिवेट करती हैं, आगे बढ़ाने के लिए, और जब खराब वक्त होता आपको, वो लाइन्स, वो पॉइम्स, वो, वो सारी चीज़ा आपको संबल देती हैं, मजबूती देती हैं, ताकत देती हैं, और मैं जिस गाउं साय था, डिस्टिक के लिए रात में कभी आ गई, या एक मेहने के बाद हलका सा मुह दिखा के चली की, इस तरह की लाइट इस तरह होती थी, वोई लैंप में पढ़नाय स्टार्ट किया, लैंप, तो, छोटे से गाउं से आने के बावजूद, फिर दिल्ली, हमारे दिल्ली, मतलब छोटा साब उससे बड़ा शहर भी हमें ऐसा लगता था, पतनी क्या है, मतलब डर लगता था, मैं जब मुंबई में आया था, तो मैं 15 दिन तो घर से बाहर ही नहीं निकला था, क्योंकि इतनी स्पीड देख रहा था हमें, कि इतनी स्पीड में तो हम चली नहीं पाएंगे, इस शहर के स साथ, शायद हम कनेक्ट नहीं कर पाएंगे विल्कुल भी, तो इस तरह की डर थे, लेकिन ऐसी जगह पे, ऐसी जगह पे आ गये थे, कि अब जाना भी मुश्किल था, तो मतलब वापस नहीं जा सकते थे, वापस इसली नहीं जा सकते थे, कि बहुत सारे डर थे, वापस आगे तुम भी, जैसे बहुत सारे लोग वापस आ रहे तो तुम भी वापस आगे, चलो लग जाओ, ठीक है, गाउं में इसली नहीं जाता था अपने, कि जो पहले ही बोलते थे, वो लोग के शकल तो देख ले, फिर हार के उनके सामने चला गया, तो क्या बोलेंगे, वो जो भी है, मरना जीना मुंबे में ही होगा, रेबा सक्सिस की, सक्सिस अगर तीस साल बाद भी मिलेगी, उसके लिए भी मतलब तयार रहना चाहिए, सक्सिस की कोई डेट नहीं होती, कोई तारिख नहीं होती, कोई टार्गेट नहीं होता कि इतने ही दुनों में मिल जाएग इनसान का काम होता है I think मुझे लगता है कि मेरे हिसाब से मुझे लगता है कि लाइफ ना हमेशा अपने आपको लाइफ में पुश करते रहो और पैशन के साथ जिस भी आप काम में हो जो भी आप काम कर रहे हैं उसमें पैशंट की साथ लगे रहना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि पैशन से क्या होता, जिस भी आप फिल्ड में होते हैं, उसकी डिटेल्स से डिटेलिंग्स मिलनी शुरू होती है जैसे जब आप समंदर में देखते हैं समंदर देखते समंदर की जब गोता मारते नीचे जाते हैं तो आपको एक धीरे-धीरे बहुत कुछ दिखाये देने शुरू अजब आपका भी फिल्ड है कोई हर फिल्ड ऐसे ही होता है उसमें संभावना है होती है इतनी पॉसिलीटियस होती है कि सिर्फ अगर एक दरजी एंप में पैंड सीता है एक फजार तरीगी के पैंड सी सकता है अगर वो चाहें तो अगर उसने नहीं चाहाँ तो तो जो ट्रेंट चला रहा है वो इसीता जाएगा लिकान अगर उसने चाह लिया कि मैं ऐसा कुछ कुछ करता हूँ तो एक हजार तरीकी के पैंट उसी में एक हजार तरीकी किसी देगा वो पैंट ऐसे हर फिल्ड में पॉसिबिटिस बहुत होती है और एक परफेक्शन होता है फर एक्सांपल जैसे हम लोग हम लोग को ने ट्रेनिंग इसलिए लिए कि परफेक्शन आजाए अपने काम पे जैसे एक मैंने एक्सांपल सुना था कि ये छोटी-छोटी चीज़े जो मैं बता रहा हूँ ये चुक पताते हैं कि एक बहुत बड़े पतनी ये सच है जूट है मुझे इंतना जाद नहीं मालूम बट कोई बहुत बड़े इंसान हुए लेकिन वो पहले मौची थे जूता सीते थे लेकिन जूता जहां से सीते थे ना, वहां से कभी फटता नहीं था वो, बले दूसरी जगा से फट जाए, लेकिन वहां से नहीं फटता था, क्योंकि उसका पैशन था, जूता सी ना, काम भले ही वो है, वो लेकिन उस काम में भी उनका पैशन है, तो इसी वजह से वो इतने पॉपुलर होते चले गए क्यार जूता फढ़के लेकिन सिल्वाना वहीं जाके क्योंकि आगर उन्हें सी दिया वहां पर जिंदे की पर महां से जूता नहीं भड़ेगा तो छोटी छोटी चीज़ों में यह जो परफेक्शन पैशन यह सारी चीज़ों तो यह आपका आगे बढ़ाती है बहुत आगे ले जाती है लेकिन उसके वही है कुछ चीज़ों का होना वाकिए बहुत जरूरी होता है फिर एक्सपिरियन्स आपका आपके नॉलिज जिसे मेरा मानना है कि मैं कभी मैं सॉरी डू से बट मेरा खुद का मानना है कि मैं लग पे बिलिप नहीं करता हूँ मेरे सामने आज तक मेरी मेरे सामने लगिली कोई चीज नहीं हुई कि मैं लगिली यहां तक पहुँच गया आज जो आप प्रोमो देख रहे थे जो क्लिपिंग्स देख रहे थे मेरी मैं लगिली नहीं पहुँच हूँ यहां पर मैंने उसके लिए मैंने उसके लिए नॉल कि यार देखता यार लक जब होगा तो हो जायेगा ऐसे थोड़े नहोंता है घाल की नीहीं और वह ऊसके लिए एक मेना में पर हार्मोनियूं पर बैठा में कि बाला साफ कहां से बोलते हैं उनका सूर क्या है उनका टेक्श्चर क्या है उनकी वॉइस का उनकी वॉक कैसे है वो चलते कैसे हैं उनका वेट किस चीज़ पर जादे डिपन्ट करता है हर आदमी का जो वेट होता है किसी का थाइस पर होता है किसी का फूट प इस तरह की बहुत सारी डिटेल होती है जब आप जाते है तो बहुत सारी चीज़े पता चलते हैं मेरे सामने इतने चैलेंज थे जब मैं बाड़ा साप का रोल कर रहा था तो वो मिमिक्री भी नहीं होनी चाहिए कॉपी भी नहो जिसे अमुमन अक्सर होता है जब हमारे यह बायोग्राफिक की जाती है तो हम कॉपी कर देते हैं उसकी कॉपी करना मतलब अगर हम किसी की कॉपी कर रहे हैं या मिमिक्री कर रहे हैं तो वो वीकनेस समझे जाती है कि आप वीक अक्टर हो और ये बात मुझे बहुत पहले समझ में आगे थे जब मैं ट्रेनिंग ले रहा था मैं ट्रेनिंग के फायते बता रहा हूं आपको जब मैं ट्रेनिंग ले रहा थे हमें तभी समझ में आ गया था और प्रिपरेशन के वक्त बाला साथ की प्रिपरेशन के टाइम पे कि मैंने कि इसकी मिमिक्री नहीं होने बाला साथ की मिमिक्री नहीं होने चाहिए यह नपी होने चाहिए और लगने भी चाहिए के बाढ़ा-स ब्रता करें हैं क्योंकि चैलैंज यह था कि हजारों लाखों वीडियो्स हैं बाढ़ा साप ठाके कि हर आतमी ने देखे हुए हुए है है सबने देखें के बाणे से पोलते हैं हाध को ऐसे ले जाते हैं एक बार यह हुआ था कि हम मैं जब इसकी शूटिंग कर रहा था ठाकरे मुवी की शूटिंग कर रहा था मैं तो उद्व साब ठाकरे जो है वहां पर आ गए थे वैनिटी में बैठे थे मेरे सामने तो मैं मेरा हाथ ऐसे था तो बुले अपने हाथ यह ऐसे क्यों रखा हुआ है मने उनका हमेशा ऐसे ही रहता था तो और यहीं वो क्या होता था वो सिगार पीते थे और सिगार ऐसे पिया जाता है कुछ ऐसे और इसलिए उनका हाथ हमेशा normally भी रहता था तो ऐसे रहता था और यहीं से जब speech देते था है यहीं से यह जाता था जो उनका signature जिस्चर था तो वो shock रोगए कि इतनी detailing इतनी detailing आपने ली यह तो जब वो फिल्म देखी जब फिल्म देखी उन्होंने तो फिल्म देखने के बाद उनको रियलाज हुआ कि वाकर बहुत स्टेडी किये नवाज ने उनके बाड़ा साब के ओपर तो मुझे खुशी हुई थी कि थैंग गॉड कि ये सारा किसली हो रहा पैशन की वज़स हो रहा एक उसके बाद आपके आप एक्सपीरियंस है आपकी नॉलिज है आपकी ट्रेनिंग है उससे ये सारी चीज़े निकलती है लाइक मंटो ये जितने भी क्यारेक्टर्स हुए वो सब हवा में नहीं हुए यह लकीली नहीं हो गए उनके लिए बागादा बहुत छूटी-छूट चुटी-छूटी डिटेल इकठी की गई स्कोर बनाया उसका उन डिटेल्स का तब जाके वो कैरेक्टर जो आप देखते हैं वो एक अलग इनसान अल एक अलग इनसान दिखता है वो मैंने कभी भी हिरोईजम या इन सब चीजों पर बिलीव नहीं किया जब आज मुझे बो स्टार्स का क्या होता है कि जब स्टार होता एक जैसा होता है और 30-40 साल तक एक जैसा करता चला जाता है वो मुझे वो नहीं बनना कर मैं ये करूँ तो शायद दूसरे दिनी बोर हो जाओंगा मैं मुझे हर रोज नए करेक्टर ढूनने है लोगों के बीच में रहना है क्योंकि लोगों ये बीच में रहने से बहुत सारी चीज़े मिलती है मैंने एक रोल किया था लंच बॉक्स में पदे नहीं कितने लोगों ने देखी हो फिल्म मुझे नहीं मालूं उसका कोइंसिटेंट ऐसा हुआ कि मेरा जो दोस्ता जो मेरे रूम पार्टनर स्टेगल के टाइम पर मेरे साथ रहता था तो मैंने उसी को सेम उसी की डिटेल मार दी उसमें फिल्म में जब पिच्चर रिलीज होई तो उसने देखी उसको लोगा अरे ये तो मैं हूँ अब वो भी अक्टर था उसके बाद जब वो फिल्म इंडिस्ट्री में किसी के पास काम मागने जाता था तो लोग उसको बोलते ते यार यह ऐसा मत कर यह नवाज ने कर दिया कुछ दूसरा कर तो बोलता हम उतों औरिजनल में यह से हैं उन्होंने हमारा कोपी किया है लग कहने के मतलब यह है कि लोगों के क्या होता है स्टार्स हमेशे शीशों के घरों में रहना शुरू कर देते हैं उनको बैंड़ा में उनको मतलब किसी ऐसी जगह पर रहते हुए यह नहीं मालूम के दूसरी जगह क्या है अगर आप चाहते हैं रोज हर फिल्म में एक नए प्रिस्नैलिटी क्रियेट करें तो लोगों के बीच में रहना पड़ेगा आपको बहले थोड़ी परिशानिया होती है बढ़ रहना पड़ेगा उनके बीच मेरा तो ऐसा मानना है